आज चेक करते हैं RC Remote Toy Car Transmit Frequency फॉसिल इसको पर लगा के यह लगा दिया मैंने प्रोब और अब इसको चेक करना है स्टार्ट करते हैं ठीक है तो परली चेक करते हैं क्या होता है ठीक है तो हम चलो दबाते हैं RC Remote के बटम को और देखते हैं क्या result आता है DSO पर तो अब दवाने स्टार्ट करते हैं यहां पर फ्रिकुइंसी दे रखके अभी तो आट्स की कम की फ्रिकुइंसी अभी यह मैंने बटन दबाया और यहां पर फ्रिकुइंसी होगी चेंज वेव के लिए दिख रहा है 12 मेगाहर्स की फ्रिकुइंसी आ रही है 12 मेगाहर्स की फ्रिकुइंसी है टोटल तो इसका मतलब यह है कि यहां पर जो हमारी 12 मेगाहर्स की जिसमें हमारी RC